हेलो स्टूडेंट, आज हम त्रिभुज के गुण के अंतर्गत जो है त्रिभुज के माध्यिकाओं के बारे में देखेंगे। मैं हूं parmanand patel, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL Classes पर। तो आइए देखते हैं त्रिभुज की माध्यिकाएं। यहां पर जो है सबसे पहले जो है एक त्रिभुज बना लेते हैं। ये है त्रिभुज, इसका नामकरण कर देते हैं। मान लेते हैं ये है त्रिभुज ए बी और सी। यदि यहां पर भुजा बी सी का एक मध्य बिंदु ले लिया जाए, मान लेते हैं वो ले लिया जाए डी, और ए से डी को जो है मिला दिया जाए, तो ये जो ए डी हमको प्राप्त होगा ये कहलाता है माध्यिका। ठीक वैसे ही अगर हम ए सी का मध्य बिंदु ले लेते हैं ई और इसको जो है बी से मिला देते हैं, तो ये बी ई भी क्या कहलाएगा, माध्यिका। ठीक वैसे ही ए बी का मध्य बिंदु ले लेते हैं एफ और सी को जो है हम एफ से मिला देते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो माध्यिका मतलब क्या हो गया, त्रिभुज में किसी भुजा के मध्य बिंदु को सम्मुख शीर्ष से मिला दिया जाए तो ये जो रेखाखंड प्राप्त होता है ये कहलाता है माध्यिका। किसी त्रिभुज में तीन भुजा होते हैं, उसके आधार पर हम कितने माध्यिका खींच सकते हैं, तीन माध्यिका जो है खींच सकते हैं। ये त्रिभुज के तीनों माध्यिका एक ही बिंदु से होकर के गुजरते हैं, तो हम बोल सकते हैं कि त्रिभुज की माध्यिकाएं जो हैं संगामी होती हैं। और ये जो संगमन बिंदु होता है इसको हम दर्शा देते हैं जी से, और इसको बोला जाता है केंद्रक। त्रिभुज का जो केंद्रक होता है ये माध्यिका को दो अनुपात एक के अनुपात में जो है विभाजित करता है। इसका क्या मतलब, अगर इसकी लंबाई पांच सेंटीमीटर होगा तो ये हो जाएगा दस सेंटीमीटर, यदि इसकी लंबाई जो है तीन सेंटीमीटर होगा तो इसका लंबाई हो जाएगा छह सेंटीमीटर। तो इस प्रकार से जो है त्रिभुज की माध्यिकाएं होती हैं। त्रिभुज की माध्यिकाएं कैसे खींचते हैं आइए हम देखते हैं। अब आइए देखते हैं कि हम माध्यिका खींचते कैसे हैं, किस प्रकार से माध्यिका को हम बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक त्रिभुज जो है यहाँ पर ड्रा करके रखा हुआ है। यहाँ पर एक त्रिभुज है ए बी सी। ये त्रिभुज ए बी सी का यदि हमको माध्यिका प्राप्त करना है, तीन माध्यिका खींचेंगे और केंद्रक ज्ञात करेंगे, तो हम कैसे करेंगे, तो आइए देखते हैं। अगर हम ए से जो है यहाँ बी सी पर बी सी का मध्य बिंदु ज्ञात करके अगर माध्यिका ए डी खींचेंगे तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि डायरेक्ट इसको स्केल से नहीं नापा जाता, इसको जो है हम प्रकार की सहायता से बी सी का मध्य बिंदु प्राप्त करेंगे। तो बी सी का मध्य बिंदु प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं, प्रकार में जो है शीर्ष लगा लेंगे और प्रकार को हम बिंदु सी में रख करके इसके आधा से अधिक, आपको देखने में सुविधा हो इसलिए मैं पेज को जो है इधर उधर घुमाऊंगा, तो इसके लिए आप ये नहीं होंगे। जैसे यहाँ पर जो है बिंदु सी में रख करके मैं प्रकार को फैलाया, मान लो मैं इतना लेता हूं तो वो लगभग आधा है, तो आपको आधा से कम या आधा नहीं लेना है, आधा से अधिक आपको फैलाना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे फैला लिया है, बी सी के आधा से अधिक फैल चुका है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर बी सी के इधर नीचे और बी सी के इधर ऊपर दो चाप जो है काट लेते हैं। सेम यही त्रिज्या लेकर के हम बिंदु बी में रखते हैं और ऊपर और नीचे जो है चाप काटते हैं। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो इधर ऊपर की ओर चाप काट दिए, इधर नीचे की ओर चाप काट दिए, तो ये दोनों जो है एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रहे हैं। तो यहाँ पे जिस जिस बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगे थोड़ा सा पॉइंट हम लगा देते हैं उसमें ये दोनों को, और स्केल की सहायता से, स्केल की सहायता से जो है इसको हम मिला देते हैं। और यहाँ पर जो है डॉटेड लाइन के द्वारा मिलाएंगे, ऐसा डॉट डॉट करके खींच देंगे, पर ध्यान रहे बीसी को वो प्रतिच्छेद करना चाहिए ताकि हमको मध्य बिंदु मिल सके। तो यहाँ पर देखते हैं कि ये वाला जो बिंदु होगा ये बीसी का मध्य बिंदु कहलाएगा। तो बीसी का मध्य बिंदु को यहाँ पर हम किससे दर्शा देंगे, बिंदु डी से दर्शा देंगे, और स्केल की सहायता से बिंदु डी को हम ए से मिला देते हैं। तो बिंदु डी को हमने यहाँ पर ए से मिला दिया। इस प्रकार से एक माध्यिका हमको प्राप्त हो गया, कौन सा, ए डी। अब इसके बाद जो है हम ए सी के लिए जो है माध्यिका प्राप्त करेंगे, तो प्रोसीजर सेम रहेगा। जिस प्रकार से हम बी सी के लिए बी सी के आधा से अधिक फैलाए थे, यहाँ पर ए सी के लिए भी वही प्रक्रिया होगा। तो ऑलरेडी ये जो है ए सी के आधा से अधिक फैला हुआ है, तो हम यहाँ पर जो है चाप काट सकते हैं। तो ये जो है आपका एक चाप तो यही वाला आ जाएगा और एक जो है इधर चाप काट देते हैं। ठीक है, अब इसके बाद क्या करें, जिस प्रकार से ए में रख करके, सी में रख करके हमने चाप काटा है, सेम वैसे ही यहाँ पर ए में भी रख करके हमको चाप काटना है। तो यहाँ पर ए में रख देते हैं और दोनों तरफ फिर से चाप काट देते हैं।
अब यहाँ पे जो है एक पॉइंट मिला ये वाला, दूसरा पॉइंट मिला ये। अब इन दोनों को जो है हम स्केल की सहायता से फिर डॉटेड लाइन के द्वारा मिला देते हैं। तो जब डॉटेड लाइन के द्वारा मिलाएंगे तो यहाँ पर जो है ये आपको प्राप्त हो जाएगा। यहाँ ए सी को वो काटना चाहिए, वैसा मिलाना है आपको। तो यहाँ पर ये वाला जो बिंदु होगा ये ए सी का क्या कहलाएगा, मध्य बिंदु कहलाएगा। तो अब ए सी का मध्य बिंदु हमको प्राप्त हो चुका है। मान लो इसको हम क्या लिख देते हैं, ई। अब ये मध्य बिंदु को सामने वाले शीर्ष से यानी कि बी से जो है स्केल की सहायता से हम इसको मिला लेंगे। तो यहाँ पर आपका दूसरा वाला माध्यिका प्राप्त हो जाता है बी ई। अब यहाँ पर एक तीसरा भुजा बच गया है हमारा, कौन सा, वो है ए बी। तो इसके लिए भी आप बिल्कुल वही तरीका अपनाएंगे। पहले जो है बी में रख करके देखेंगे आधा से अधिक फैला हुआ है या नहीं। वैसे तो आधा से अधिक फैला हुआ दिख रहा है, लेकिन अगर आपको डाउट हो तो आप इसको थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए। अगर बढ़ाने के बाद इधर ऊपर की ओर और इधर अंदर की ओर दो चाप काट लेते हैं। मैं यहीं से बिना हटाए कर सकता था, लेकिन मेरा हाथ जो है कैमरे में आ जा रहा है, जिसके कारण जो है मैं यहाँ पर पेज को जो है पकड़ के दूसरे साइड से मैं चाप काट के बता रहा हूँ। जिस प्रकार से बिंदु बी से हमने चाप काटा, वैसे ही यहाँ पर जो है हम बिंदु ए में लेकर के भी चाप काटेंगे। ये हो गया चाप और इधर हो गया चाप। यहाँ पर हमको फिर से दो पॉइंट मिलते हैं, एक पॉइंट ये मिलेगा, दूसरा पॉइंट ये मिलेगा। इन दोनों पॉइंट को भी हम स्केल की सहायता से जो है मिला देंगे। इसको भी डॉटेड लाइन के द्वारा ही आपको मिलाना है, पर ध्यान रखें कि ए बी जो है कटना चाहिए। तो यहाँ पर ए बी जो है कट गया है और ये वाला जो है बिंदु हमको प्राप्त हुआ, जो कि ए बी का क्या कहलाएगा, मध्य बिंदु कहलाएगा। तो ये ए बी का मध्य बिंदु को हम क्या दर्शा देते हैं, एफ दर्शा देते हैं। और बिंदु सी को स्केल की सहायता से एफ से जो है मिला देंगे। तो इस प्रकार से ये हो जाएगा आपका माध्यिका सी एफ। तो यहाँ पर हमको तीन माध्यिका मिल गए। कौन कौन से मिले हैं, माध्यिका ए डी, माध्यिका बी ई और माध्यिका सी एफ। ये तीनों के तीनों जो है माध्यिका हैं।
चूंकि तीनों जो है एक दूसरे को कहां पर मिल रहे हैं, इस बिंदु पर मिल रहे हैं, इसको हम लिख देते हैं जी, और ये हमारा क्या कहलाता है, ये कहलाएगा हमारा केंद्रक। तो इस प्रकार से जो है त्रिभुज की माध्यिका क्या होती है ये आपने जाना, केंद्रक क्या होता है ये जाना, और त्रिभुज में जो है माध्यिका खींच करके केंद्रक ज्ञात करना। तो इस प्रकार हमने जो है त्रिभुज की माध्यिकाएं खींचना जो है सीख चुके हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।